प्रदेश की शिवराज सरकार ने लागों महिलाओं को लाड़ी बहना योजना के तहत हर महीने एक थार रूपी की राश्वी दे कर संबल देने का काम किया है हजारों महिलाओं को स्वारोजगार के लिए प्रेरित किया जा रहा है जिसको लेकर देश के सबसे स्वक्षे श्वहरे दौर की महिलाओं ने CM शिवराज सिंग चोहान को धन्यवाद दिया देखे इसी पर हमारी अखास रिपोर्ट लाड़ी बेना योजना से बदली लाखों महिलाओं की जिंदगी प्रदेश की लाखों महिलाओं के सपने हो रहे साकार प्रदेश के मुख्या को महिलाओं न दिया दिल सिध धन्यवाद रक्षा वंदन पर अपने CM शिवराज को भेज़ेंगी राखी लाड़ी बेना योजना से लावानवे तो होने वाली महिलाओं से जब MPNews की टीम ने Ground Zero जाकर बात की तो कुछ ऐसे पहलो निकल कर सामने आए जिसे की रोजमर्रा के जिंदगी में चल रही परिशानिया कम हो गई जहां इस योजना से महिलाओं के जीवन में काफी महत्वपूर परिवर्तन आए और महिलाओं खुद के पैरोपर खड़ी होकर स्वारोजगार की ओर आगे बढ़ने लगी अब मैं तो बिध्वाँ होरह हो तो मेरे बच्चे की पीस भड़ती हूं और बाकि मारा खर्चा कर लेती हूं बच्चे कर मेरा बहुत बहुत धन्यवाद थेंक यू इस योजना से लाव प्राप्त करने वाली महिला ने खुद अपने पैरों पर खड़े होने की बाद कही और योजना से लाव हानुवित होने के बाद खुद का स्वारोजगार चालू किया यानि कि इस योजना से लाभ मिलने के बाद में यह कहा जा सकता है कि इस योजना से प्रदेश की लाखों महिलाओं के जीवन में काफी हद तक परिवर्तन आया है वहीं अब वो अपने भाई यानि सीम शिवराज को रक्षा वंधन पर राखी भीज कर इसी तरह साथ देने का वचन मांगेगी व्यूर रिपोर्ट आपी न्यूज इन दौर